तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana Board की किताब है आपकी हमारा भारत एक, कक्षा छः इतिहास, पाठ नंबर तीन के MCQ Question Answer. पाठ का नाम है रामायण व महाभारत काल। तो इसके बारे में आज हम एमसीक्यूज करेंगे। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ आपको, ये पूरी बुक हमारा भारत एक जो किताब है, पूरी बुक का सॉल्यूशन मिलेगा, जिसके अंदर आपको हर एक चैप्टर के नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यूज, हर एक चीज़ की वीडियो आपको मिल जाएगी और साथ में जो है लिखे हुए भी मिलेंगी सारी चीज़ें। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और फर्स्ट कमेंट में भी चेकआउट आप कर सकते हो। अब शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर को। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपको किस तरीके से करना है, पहले आपको क्वेश्चन पढ़ना है, उसके बाद में जो है आपको उत्तर में कैक है गैग है ऐसे याद नहीं करने हैं, उत्तर याद करना है, ठीक है। तो इससे आसान रहेगा क्योंकि अगर ऑप्शन बदल देते हैं एग्जाम में ऊपर नीचे कर देंगे तो कंफ्यूज नहीं होना आपको। चलो अभी देखते हैं। श्री राम ने खालिस्तान के राजा सुग्रीव और उसकी सेना की सहायता से लंका जाने के लिए सेतु तैयार किया। तो खालिस्तान का राजा मतलब कहाँ का वो राजा था? किष्किंधा, मगध, इंद्रप्रस्थ, अयोध्या। तो कहाँ का राजा था वो? किष्किंधा का राजा था, राजा सुग्रीव। देखो जिस जिसने रामायण पढ़ी है, इस पाठ सबसे आसान है और फ्री के नंबर है भाई, ये बिल्कुल फ्री के, अगर जितने भी आ रहे हैं ना फ्री के है ये, क्योंकि यहाँ पे रामायण आपने ऑलरेडी पढ़ रखी है जो कि आप हिंदी में पढ़ ही रहे हो, तो उसी से सेम स्टोरी यहाँ पे है, वही स्टोरी है। तो किस ग्रंथ में कौरव और पांडवों के युद्ध का मूल कथानक लिखा हुआ है? भारत, जय, अर्थशास्त्र, रामायण। तो किस में लिखा हुआ है? जय ग्रंथ में लिखा हुआ है। ये ध्यान रखना, महाभारत में नहीं है, महाभारत बाद में बनी थी, जो मूल कथानक था वो जय ग्रंथ में लिखा गया था। अगर यहाँ पे ऑप्शन में महाभारत भी दे देंगे ना तो आप पहले में ठोक दोगे महाभारत, तो महाभारत नहीं है, वो जय ग्रंथ है जिसमें कौरव और पांडवों के युद्ध का मूल कथानक है, मूल जो असली कहानी है ना वो जय ग्रंथ में है। आगे बढ़ते हैं। महाभारत में श्लोकों की संख्या कितनी है? जो महाभारत लिखी हुई है इतनी बड़ी, उसमें कितने श्लोक हैं? लगभग पांच हजार, एक लाख, दो लाख, चार लाख। कितने हैं? लगभग एक लाख के आसपास श्लोक है उसमें। महाभारत काल में वर्ण व्यवस्था का आधार जन्म के बदले किसको बताया गया है? जाति, धर्म, कर्म, व्यवहार। किसको बताया गया है? कर्म को। यानी तुम जैसा काम करोगे वैसा ही तुम्हारा वर्ण हो जाएगा, तुम वैसे ही समाज में रहोगे। चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय के किस शिलालेख से महाभारत की तिथि इकतीस सौ ईसा पूर्व निकलती है? टोपरा, एहोल, येरागुड़ी, सांची। तो कौन सा जो है अब शिलालेख था वो? वो था एहोल नाम का शिलालेख। रामायण की रचना किसने की थी? बहुत ही प्यारा और आसान सा क्वेश्चन। रामायण किसने लिखी थी? महर्षि वाल्मीकि, लक्ष्मण, वेद व्यास, किसी ने भी नहीं। तो किसने लिखी थी ये? महर्षि वाल्मीकि ने लिखी थी। रामायण में श्लोकों की संख्या कितनी है? पच्चीस हजार, तीस हजार, चौबीस हजार, एक लाख। कितनी है? चौबीस हजार, सॉरी पच्चीस हजार, चौबीस बोल रहा हूँ, पच्चीस हजार, चौबीस की आदत हो गई ना, ज्यादातर में चौबीस चौबीस मिल रहा है, चलो कोई ना। पच्चीस हजार इसमें जो है टोटल हमें श्लोक देखने को मिलते हैं।
तो अभी देखते हैं आगे, इंडोनेशिया में रामायण को किस नाम से जाना जाता है? खोतानी, ककबीन, रामकेती, रामकीर्ति, सेरत राम। तो जो है इंडोनेशिया में किस नाम से जानते हैं हम उसको? कि ककबीन के नाम से जानते हैं। और बाकियों में जो है ये अलग अलग स्थानों पर अलग अलग नाम से जानी जाती है, वो आप नोट्स वगैरह पढ़ोगे तो पता लग जाएगा आपको। किस ग्रंथ में कौरव और पांडवों के युद्ध का मूल कथा, भाई ये क्वेश्चन वापिस आ गया यार, ये क्या मजाक है। चलो कोई ना, याद कर लो, वापिस पढ़ लो, क्या फर्क पड़ता है। भारत ग्रंथ, जय ग्रंथ, महाग्रंथ, श्री ग्रंथ, कौन सा ग्रंथ है? जय ग्रंथ है वो, ठीक है। किस ग्रंथ को हिंदू धर्म का विश्वकोश भी माना जाता है? महाभारत, रामायण, ऋग्वेद, सामवेद। तो किस ग्रंथ को मानते हैं हिंदू धर्म का विश्वकोश? वो महाभारत को माना जाता है, ठीक है। महाभारत की रचना किसने की थी? महर्षि वाल्मीकि, लक्ष्मण, वेद व्यास, किसी ने भी नहीं। तो किसने करी थी? वेद व्यास ने इसकी रचना करी थी। महाभारत काल में राजा के कितने अभिन्न अंग माने जाते थे? पांच, तीन, सात, दस। तो कितने थे वो? सात अभिन्न अंग माने जाते थे। तो इस चैप्टर से इतने एमसीक्यूज थे यार, ज्यादा एमसीक्यूज बने नहीं है ना, क्योंकि कहानी थी ऑलमोस्ट पूरे में रामा, राम की कहानी, फिर महाभारत के बारे में भी ज्यादा कुछ था नहीं, ठीक ठाक सी कहानी थी, तो ज़्यादा क्वेश्चन बन नहीं पाए। बट हाँ, जो जो क्वेश्चन एग्जाम में आते रहेंगे वो यहाँ पे मैं अपडेट करता जाऊंगा, आपको पता लगता रहेगा वो। तो आप जो है वेबसाइट पे आओगे, CCL Chapter Google पे सर्च करना या कमेंट से जो है फर्स्ट कमेंट से या डिस्क्रिप्शन के लिंक से जा सकते हो, वहाँ पे आप इनकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं एमसीक्यूज के। हर एक चैप्टर के आपको मिल जाएंगे एमसीक्यूज, किसी में कम है मतलब इससे कम तो नहीं मिलेंगे, बट हाँ कुछ एक में ज़्यादा भी है, जो चैप्टर बड़े हैं उनमें ज़्यादा एमसीक्यूज है, जिसमें छोटा चैप्टर है कम एमसीक्यूज है, तो वो चैप्टर के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसमें इतने एमसीक्यूज थे। I hope आपको मज़ा आया होगा। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।